दॉक्टर कीवेच खान ना सिर्फ एक अच्छे और बहतरीन डॉक्टर थे बलकि उसके साथ ही समाज का भला सूचने वाले भी थे और यही वज़ा है कि उन्होंने ना सिर्फ जिस्मानी बिमारियों को ठीकिया बलकि समाजिक बुराईयों को दूर करने के लिए कई नुस्खे अपना है डॉक्टर की वेच खान एक ऐसा नाम एक ऐसा चेहरा एक ऐसा इंसान जो ना सिर्फ गया में जाना पहचाना जाता है बलकि पूरे बिहार में अपनी अलग पहचान रगते हैं खोलकाता से मेडिकल की पढ़ाई करने के बाद वो गया लोट आए और वहीं उन्होंने अपनी प्रक्टिस शुरू कर दी इस पेशे के जरीए उनका मकसद पैसा कमाना नहीं था बलकि लोगों की सेवा करना था वो जातपात, धर्म, भाशावाद, छेतरवाद से उपर उठकर बस लोगों का भला सोचने वाले थे और यही वज़ा है कि गया के यतीम खाने को उन्होंने सीचने और सवारने का काम शुरू कर दिया एक ऐसा यतीम खाना जिसे डॉक्टर किविच खान साहब के नाना ने शुरू किया था और उन्होंने इस यतीम खाने को अपने धीवन का मकसद बना लिया इस यतीम खाने में डॉक्टर किविच खान, तालीम, तर्बियर और सलिका के साथ बच्चों के सर पर माबाप के साय की तरह बने रहे यहां पढ़ाई के साथ बच्चों को खासकर लड़कियों को अलग-अलग स्किल सिखाय जाते हैं ताकि इस यतीम खाने से निकल कर कोई किसी का मोहताज नहीं रहे बलकि अपने पैरों पर खड़ी हो सके एक बड़ी दिल्चस्प बात है कि जब इस यतीम खाने की बुनियाद रखी गई तब मुस्लिम जमिनदारों ने इसका विरोध किया था लेकिन एक हिंदू राजपूत महिला ने अपनी दो भीगा जमीन देकर इस यतीम खाने के लिए देकर मिसाल कायम कर दी लोगों की खिद्मत ही आपका पेशा हो तो आप मर भी जाए तो जिन्दा रहते है और यही वज़ा है कि डॉक्टर कीविच खान इस दुनिया को अलविदा कह गए तो उनके जनाजे में लाखों लोगों की भीड़ों भीड़ी भीड इतनी की गया का गांधी मेदान स्टेडियम छोटा पड़ गया जिसकी वज़ा से दो जगा उनके जनाजे की नमाद अदा की गए हर किसी के आँखे नम थी मानों किसी यूग का अंथ हो गया ऐसे मैं लाह ताला से दुआ है कि अलाह ताला डॉक्टर कीवेच खान के गुलाहों की मगफरत फर्माएं उनके कबरों को नूर से फड़ देए उन्हें जन्नत में आला से आला मकाल अता फर्माएं आमें इस कारकरम में हम डॉक्टर रहांग खानशूरी साब का विलकम करते हैं